Okay, let's start without wasting time. अभी हम लोग tuesday के लिए एनालिसिस करेंगे और थोड़ा सा अपना होराइजन थोड़ा बड़ा करके वीकली चार्ट्स को भी देखेंगे कि आने वाले टाइम में मार्केट आपका क्या हो सकता है वीक के उस पर भी, ठीक है। अभी मैं आपको अगर बात करता हूँ तो बिल्कुल बेसिक्स पे आ जाओ। बेसिक्स के मार्केट ने एक रनअप दिखाया, यहाँ पे अगर आपका एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न दिखा, मार्केट ने आपका एक ब्रेकआउट दिया। उसके बाद अगली ही कैंडल में न्यूज़ आया या व्हाट्सएवर प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हो, वो मार्केट ने एक स्लाइड कर दिया नीचे, जिसे is called bearish engulfing. याद रखना टाइम फ्रेम हमारा वीकली है और निफ्टी का चार्ट देख रहे हैं हम। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, तीन दिन उसने होल्ड किया एंड then break down. अब जब इसने ब्रेक डाउन देता है, हम लोगों को अगर ये फॉल्स ब्रेक डाउन होता है तो अपर रेंज बहुत तेज़ी से टेस्ट करता है और फिर आने वाले टाइम में न्यू हाइस की तरफ भी बहुत तेज़ी से जाता है वी शेप में, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या दिख रहा है मुझे, एक सिंपल सी चीज़ दिख रही है इसमें, वो क्या कि यहाँ से मार्केट बार बार आपका लौटता है, ठीक है। वो कौन सा आ रहा है, ये लेवल। उसके बाद थोड़ा सा विक्स का लेवल जो आपका रेजिस्टेंस, ओके, यानी कि ये जो लेवल जो है 19794 और 19,000 आपका 868, ये आपका लेवल जो आ रहा है बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का आ रहा है, मैं ऐसा बोल सकता हूँ। अब एक चीज़ याद रखना, जब भी मार्केट इसके ऊपर क्लोज करेगी तो यही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस आप देखना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करना शुरू कर देगी, फिर आपको एक बड़ी तेजी टुवर्ड्स लाइफ टाइम है और उससे भी ऊपर फिर आपको निकाल के ले जा सकती है वो चीज़। तो अभी के लिए हम लोग क्या इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा है, एट सिक्सटी सेवन नाइन्टी फोर के ऊपर का लेवल, ठीक। चलो छोटे टाइम फ्रेम पे आते हैं और छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं ताकि अपने को वीक में के अंदर क्या होता है। ये जो वीकली चार्ट देखते हैं हम लोग कैसे लिए देखते हैं, पोजिशनल बेसिस से, ठीक। और जो वन डे का चार्ट देखते हैं वो आने वाले कुछ टाइम के लिए देखते हैं, मतलब दस दिन बारह दिन के लिए, ठीक है। उसके बाद जो छोटा टाइम फ्रेम होता है पंद्रह मिनट एक घंटा, वो हम लोग एक दिन दो दिन के होराइजन के लिए देखते हैं, राइट। मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे क्या दिख रहा है पिछले कुछ दिनों से, ठीक। पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे मार्केट में तेज़ी आई थी, बहुत तेज़। ये वाला दिन क्या था, जो आपका आरबीआई का गवर्नर आके कह देते हैं कॉशियस होना है, पर्सनल लोन बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, बैंक निफ्टी यहाँ से एकदम से क्रैक करती है, याद है एक्सपायरी का दिन था ये, और बहुत तेज़ी से मार्केट नीचे आया था। उसके बाद अगले दिन फिर यहीं पे आके कोशिश कर रही है, फिर इस दिन आके स्ट्रगल किया, फिर स्ट्रगल किया, अभी भी यहीं से सेलिंग आ रही है और अभी भी यहीं से ही है। यानी कि ये एरिया जब तक क्रॉस नहीं करेगा तब तक मैं बड़ी तेज़ी की तरफ नहीं देखूंगा। नीचे से बड़ी तेज़ी मिल जाए तो बात अलग होती है, लेकिन ऊपर पे जब तक ये क्रॉस नहीं करेगा तब तक आपको दिक्कत है, एक चीज़। दूसरा क्या है, अभी हम लोग निफ्टी को देख रहे हैं तो पूरी तरीके से weekly one day one hour fifteen minutes Nifty को एनालाइज करेंगे, फिर निफ्टी के कंपोनेंट्स को भी एनालाइज करेंगे, फिर अपना फिर निफ्टी बैंक निफ्टी पे भी आएंगे, ठीक है। अभी क्या देखना है इसमें, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये सपोर्ट भी नीचे की तरफ ले रही है। अब देखते हैं नीचे का लेवल क्या आता है। बहुत ज़्यादा मार्केट इंट्राडे में मूवमेंट्स दे नहीं रही, विक्स भी आपकी ज़्यादा हाई है नहीं, लो चल रही है, ठीक है। इंट्राडे में आते हैं और इंट्राडे में आके देखते हैं कि क्या है मार्केट। सबसे पहले अगर मैं देखता हूँ तो क्या हुआ, मार्केट खुला, ऊपर गया एंड then नीचे आया, उसके बाद फिर ऊपर गया, फिर आपका स्लो एंड स्टडी आपका नीचे आके और यहीं पे आके क्लोज दे गया। अभी के लिए क्या है, मार्केट के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस 820 825 आ रहा है, ठीक है।
और 820 आप देखोगे भी तो एक ही बार सस्टेन नहीं कर पा रहा है, मार्केट ऊपर जाता है लेकिन सस्टेन नहीं कर पाता है ना। तो वो चीज़ अपने को ध्यान रखनी है कि 820 से 830 के बीच का एरिया जो है जब तक वो काटेगा तब तक आपको फिर 868 की तरफ टुवर्ड्स मिलेगा और 868 890 आपका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक है। अब ये देखोगे तो आप 800 का जो लेवल है, कल तीन केसेस खुलने वाले हैं, कल मतलब ट्यूसडे को तीन केसेस होने वाले हैं। या तो मार्केट इस रेंज में खुलेगा, या मार्केट इसके नीचे खुलेगा, या मार्केट आपका साइडवेज खुलेगा। इस रेंज में खुलेगा यानी कि नंबर टू पोजीशन पे मुझे कुछ नहीं करना है, ठीक है। मार्केट आपका एक उसमें होगा, जब इसको नीचे स्विंग तोड़ना शुरू करेगा नाइनटीन सेवन हंड्रेड सेवेंटी का, तब आपको सेवन ट्वेंटी तक के स्विंग्स मिलेंगे जो आपके यहाँ तक के आ रहे हैं, ठीक है। याद रखना nineteen thousand seven hundred is a strong support area, six seventy five seven hundred आपको याद होगा तो, और एट एट्टी, एट एट्टी फाइव आपका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का एरिया है, ठीक है। वो चीज़ ध्यान में रखना, बस अपने को स्विंग प्राइस एक्शन पे देख के ट्रेड लेना है, ठीक। अब अगर मैं बात करता हूँ तो मार्केट खुल गया इसके ऊपर, तो ये अगेन आपका एक कंसोलिडेशन एरिया है, इसमें अपने को कुछ नहीं करना है। इसके ऊपर को देखते हैं मार्केट क्रॉस करता है नहीं करता है। डायरेक्टली इसके ऊपर खुलेगा तो फिर ऑब्वियस सी बात है ये सारे आपके सपोर्ट एरिया शुरू हो जाएंगे। अगर मार्केट इसके नीचे जाके खुलता है तो क्या होगा, ये वाला जो 800 है, 19800 से लेके 825 आपका एक रेजिस्टेंस एरिया आ जाएगा कि इसको क्रॉस करता है नहीं करता है। एक चीज़ और है, पिछले कुछ दिनों से निफ्टी आपका वीक हो रही है, बैंक निफ्टी वीक नहीं है एज़ कंपेयर टू निफ्टी। क्यों हो रहा है अभी हम IT भी रीज़न देखेंगे। और आप सिंपली यहाँ पे देखोगे तो निफ्टी का लेफ्ट साइड में निफ्टी है, राइट साइड में आपका बैंक निफ्टी है। ये आपका सेटअप होता है जिससे आपको पता चलता है कि मुझे अगर बाय जाना है तो मैं बैंक निफ्टी में जाऊँगा, सेल जाना है तो निफ्टी में जाऊँगा, एंड वाइसा वर्सा केस, ठीक है। तो इससे आपको आइडिया लग जाता है कि अगर मुझे ट्रेडिंग बाइंग की साइड जानी है तो बैंक निफ्टी में जाना है और सेलिंग की साइड जाना है तो निफ्टी में जाना है। अगर आप टेलीग्राम पे भी एडिटर लगा देगा, उसमें भी मैं बता रहा था कि पॉजिटिव एक्शन देखो बैंक निफ्टी बन रहा है, दो बार मैंने उसको बताया हुआ है, ठीक है। तो वो सेम चीज़ क्या है, इससे आप पता कर सकते हो। आपको क्या करना है, व्हाट्सएप कर देना कि मुझे ये शीट कैसे मिलेगी, पता चल जाएगा। एनीवेज आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या देखना है। सिंपल, कोई एनालिसिस में कोई दिमाग लगाने वाली बात नहीं। नीचे कहाँ तक आ रहे हैं आपके 700, मैंने आपको बताया नाइनटीन सेवन हंड्रेड आपका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है, ठीक है। नाइनटीन एट एट्टी के ऊपर शॉर्ट में नहीं रहना, ठीक है, याद रखना। और नाइनटीन सिक्स सेवेंटी फाइव या सेवन हंड्रेड के जोन के नीचे लॉन्ग में मत रहना, वो आपको फिर दिक्कत दे जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपका वन डे पे एग्रेसिव एरिया आ जाएंगे वो सारे बाइंग या सेलिंग के। दिख रहा है आपको कौन सा एरिया बता रहा हूँ, ये वाला एरिया सेवन हंड्रेड से ये वाला, ये जो एरिया है, ठीक है। और ये पहले सारा डिलीट कर देता हूँ ताकि क्लियर आइडिया हो जाएगा। सिक्स सेवेंटी फाइव और नाइनटीन एट हंड्रेड, ठीक है। और ये एरिया के अंदर अपने को हो सकता है कि इसकी तरफ तोड़ देगा तो बाई की साइड पर आने वाले पोजिशनल बाई और सेल बन जाएगा, ठीक है। तो दूसरा हमारा जो आता है वो आता है अपना रिलायंस, ठीक है, क्योंकि निफ्टी का कंपोनेंट क्या है, रिलायंस।
रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की अगर मैं बात कर रहा हूँ टेन परसेंट की वेटेज है, ठीक है। थोड़ा सा थक रहा है ये, यहाँ पे इसका आपका रिवर्सल आया था, आपको ध्यान होगा तो, ठीक है। और ट्वेंटी थ्री थर्टी फाइव इसका सपोर्ट एरिया बन गया है, ठीक। अगर मैं बात करता हूँ तो ट्वेंटी थ्री यहाँ से जहाँ से इसका ब्रेकआउट आया था वो पॉइंट है आपका ये वाला, ठीक है। कैसे पहचानते हैं कि ब्रेकआउट लेजिट है, लेवल इंपॉर्टेंट है नहीं है? यहाँ पे रेजिस्टेंस हुआ करता था, उसके बाद इसने ब्रेकआउट दिया, फिर ब्रेकआउट देने के बाद इस वाले दिन दिख रहा है, ये वाले दिन, ये वाले दिन इसने सपोर्ट सेम इसी पे लिया। तो ट्वेंटी थ्री सिक्सटी के नीचे जब तक नहीं जाता रिलायंस, इसके नीचे ही सेलिंग एग्रेसिव होगी, या फिर आपका ऊपर रेजिस्टेंस कहाँ पे आ रही है इसकी, समवेयर अराउंड जहाँ से इसका ब्रेकडाउन पॉइंट था टू फोर टू जीरो तक का, तो यहाँ के बीच ही आपका रेंज आ रहा है, ठीक है। देन आता है अपना नेक्स्ट निफ्टी आईटी, ठीक है। अब मैं आपको, आपको दिखेगा कि क्यों निफ्टी थोड़ा वीक हो रही थी as compare to bank Nifty. IT में अगर आप देखोगे तो मुझे ना ये रेड कैंडल से डर नहीं लगता कि रेड कैंडल कहाँ पे है कि क्या है या नहीं है। मुझे डर पता है कब लगता है, जब किसी पर्टिकुलर लेवल पे आके रेड कैंडल बने, मतलब वो लेवल क्या आ रहा है आपका समवेयर अराउंड ये डबल टॉप के आसपास, ठीक है। यहाँ पे आके रेड कैंडल इस तरीके से एक्शन बनता है तो दिक्कत है। सेम चीज़ यहाँ पे अगर मैं बाइंग की साइड, ये, ये अपना ब्रेकआउट पॉइंट आपको ध्यान होगा तो अच्छा मूव दिखाया यहाँ से आने के बाद, मतलब एक थ्री वन थ्री सेवन एट से लेके तकरीबन डेढ़ हज़ार पॉइंट का मूव ऊपर दिखाया। अभी ये थोड़ा सा इसने नेगेटिव स्ट्रक्चर दिया है, मतलब आईटी को मैं फर्दर बुलिश मानूंगा जब इस कैंडल के ऊपर कोई मुझे क्लोजिंग मिलेगी थर्टी टू फोर हंड्रेड के ऊपर, ठीक है। अगर इसके ऊपर जाती भी है तो ये वाली कैंडल अगर मान लो कल चली जाती है इसके ऊपर, this will the false breakdown candle, market फिर आपको ऊपर की तरफ जाना तेजी से शुरू कर देगी अगर सीधा इसके ऊपर थर्टी टू फोर हंड्रेड के ऊपर खुलती है तो। ये अपने को निफ्टी आईटी पे नज़र रखनी है बिकॉज निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं। तो नेक्स्ट आता है अपने लोगों का निफ्टी की ऑप्शन चेन देखते हैं, ठीक है। क्या दिख रहा है आपको, अगर सबसे ज़्यादा पुट राइटर्स कहीं बैठे हैं तो कहाँ बैठे हैं, नाइनटीन एट हंड्रेड पे, ठीक है। अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो आप देखना यहाँ पे पुट राइटर्स आके बैठ जाना चाहिए, जिस जो कि आपको इससे भी डेटा से भी आपको पता चल जाएगा कि पुट राइटर्स बैठ रहे हैं नहीं बैठ रहे हैं, ठीक है। मैं बात करता हूँ वापस से ऑप्शन चेन पे आके कि क्या मार्केट में क्या होगा अगर गैप खुलेगा तो पुट राइटर्स फ्रेश आने चाहिए। एनीवेज आपको देखोगे तो ये एरिया पूरा आपका कॉल राइटर से फंसा पड़ा है, 86 लैक्स, 84 लैक्स, 83 लैक्स, सब जगह कॉल राइटर्स बैठे पड़े हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट एनालिसिस में हम लोग बैंक निफ्टी करेंगे, बैंक निफ्टी के स्टॉक्स देखेंगे और फिर निफ्टी की एक्सपायरी पे क्या स्ट्रेटजी बन सकती है, बिकॉज अगर वो फर्स्ट हाफ में ओपन सही जगह हो गई ना तो सेकंड हाफ में मूव अच्छा आएगा, वो सब अपने लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।